नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल आज STUDY OFFICIAL पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि दो दिन पहले arvind kejriwal ने घोषणा की थी कि वो इस्तीफा देंगे और दिल्ली को मिलेगा नया मुख्यमंत्री। इस घोषणा के बाद राजनीति और दिल्ली में हलचल पैदा हो गई थी। कांग्रेस और बीजेपी ने kejriwal के इस कदम को ड्रामा बताया था। खैर, इन सबके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे दिल्ली की नई मुख्यमंत्री atishi marlena के बारे में। जी हाँ, आखिरकार arvind kejriwal ने मंगलवार को aamAadmiParty की विधायक दल की बैठक में आतिशी के नाम का प्रस्ताव रखा और फिर सभी विधायकों ने सर्वसम्मति से इसका समर्थन किया। तो दोस्तों, आज अपनी इस वीडियो में हम विस्तार से समझेंगे कि आखिर क्यों arvind kejriwal ने आतिशी को ही चुना, मुख्यमंत्री के रूप में अब आतिशी की नई जिम्मेदारियां क्या होगी, अब उनके मुख्यमंत्री बनने के बाद क्या-क्या बदल जाएगा। साथ ही दोस्तों, हम जानेंगे आतिशी के पूरे राजनीतिक सफर के बारे में। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले वो कर ले, और हाँ, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल ना भूले ताकि हमारे भविष्य के वीडियो की update आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आतिशी की। तो दोस्तों, arvind kejriwal ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने का ऐलान किया और अब दिल्ली को एक नई महिला मुख्यमंत्री मिलने जा रही हैं, जिनका नाम है atishi marlena। आतिशी का नाम कांग्रेस की शीला दीक्षित और बीजेपी की सुषमा स्वराज के बाद दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री के रूप में जुड़ गया है। आतिशी का मुख्यमंत्री बनना दिल्ली की राजनीति और aamAadmiParty दोनों के लिए एक ऐतिहासिक और महत्वपूर्ण कदम है। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आतिशी के राजनीतिक सफर की। आतिशी के राजनीतिक सफर की बात करें दोस्तों, तो atishi marlena का राजनीतिक सफर काफी दिलचस्प रहा है। आतिशी का जन्म 8 जून 1991 को दिल्ली के एक पढ़े लिखे परिवार में हुआ था। उनके माता-पिता दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे और उन्होंने अपनी शिक्षा सेंट स्टीफन्स कॉलेज और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पूरी की। वह पहले मध्य प्रदेश के एक छोटे से गांव में खेती और शिक्षा प्रणालियों पर काम करती थी और यहीं से उन्होंने एनजीओ में काम करना शुरू किया। 2013 में जब aamAadmiParty का गठन हुआ, उस समय से ही आतिशी इस संगठन के साथ जुड़ गई थी। उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में दिल्ली में कई महत्वपूर्ण बदलाव भी किए हैं। 2019 में उन्होंने पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ा था, लेकिन दोस्तों उस समय उनको बीजेपी के गौतम गंभीर से हार का सामना करना पड़ा था। हालांकि 2020 में वह दिल्ली विधानसभा चुनाव में कालका जी से विधायक चुनी गई। इसके बाद 2023 में उन्हें kejriwal कैबिनेट में मंत्री पद मिला और अब 2024 में वो दिल्ली की मुख्यमंत्री बनने जा रही हैं। चलिए अब बात करते हैं kejriwal की। आखिर kejriwal ने आतिशी को ही क्यों चुना मुख्यमंत्री पद के लिए? भाई, aamAadmiParty में इतने बड़े-बड़े नेता हैं, फिर आखिर आतिशी ही क्यों? तो दोस्तों, इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है आतिशी पर kejriwal का भरोसा।
arvind kejriwal के लिए आतिशी सिर्फ एक नेता नहीं है, बल्कि एक भरोसेमंद सहयोगी रही हैं। manish sisodia की गिरफ्तारी के बाद से ही आतिशी ने दिल्ली के शिक्षा मंत्रालय की भागदौड़ संभाली थी। kejriwal की गैर मौजूदगी में उन्होंने पार्टी और सरकार की कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां भी निभाई। उनके पास इस वक्त शिक्षा, जल, पीडब्ल्यूडी, रेवेन्यू और फाइनेंस जैसे महत्वपूर्ण मंत्रालय हैं। चलिए अब कुछ कारणों की बात करते हैं जिसके चलते शायद kejriwal ने आतिशी को मुख्यमंत्री पद के लिए चुना। दोस्तों, आतिशी की छवि एक आक्रामक और सशक्त नेता की रही है। जब जब पार्टी पर संकट आया उन्होंने फ्रंट से लीड किया। इसके साथ ही manish sisodia के बाद जब उन्होंने शिक्षा मंत्रालय संभाला तो इसे भी बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ाया था। इसके बाद aam aadmi party में महिला नेताओं की कमी के बीच आतिशी ने एक मजबूत महिला नेतृत्व के रूप में उभर कर खुद को साबित किया। इसके अलावा दोस्तों, आतिशी का संगठन के ऊपर नियंत्रण और नेतृत्व क्षमता भी उन्हें इस पद के योग्य बनाती है। अब बात करते हैं दोस्तों आतिशी की नई जिम्मेदारियों और चुनौतियों की। तो दोस्तों, आतिशी अब दिल्ली की मुख्यमंत्री के रूप में कई बड़ी जिम्मेदारियां निभाने जा रही है। शिक्षा, पीडब्ल्यूडी, जल आपूर्ति और फाइनेंस जैसे मामलों में उनकी गहरी पकड़ ने उन्हें इस पद के लिए भी योग्य बनाया है। arvind kejriwal ने एक तरह से दिल्ली की जनता और पार्टी के भविष्य के लिए एक स्थिर नेतृत्व का चुनाव किया है। लेकिन इसके साथ ही दोस्तों, आतिशी को काफी चुनौतियों का सामना भी करना पड़ेगा। आतिशी के सामने अब कई बड़ी चुनौतियां होंगी। दिल्ली के विकास, स्वास्थ्य, शिक्षा और परिवहन जैसे कई मुद्दों पर उन्हें काम करना होगा। साथ ही विपक्ष का भी सामना करना पड़ेगा, खास करके बीजेपी और कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टियों का। दिल्ली की जनता की अपेक्षाएं उनसे काफी ज्यादा होंगी और अब ये देखना होगा कि वे किस तरह से इन चुनौतियों का सामना करती हैं। दोस्तों, मेरी राय में तो देखिए आतिशी का मुख्यमंत्री बनना एक सही कदम है। वैसे दो दिन से नए मुख्यमंत्री पद के लिए kejriwal की पत्नी सुनीता kejriwal का नाम भी सामने आ रहा था, लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि kejriwal ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि kejriwal ने ये मास्टर स्ट्रोक खेला ही इसीलिए है ताकि वो दिल्ली की जनता के सामने अपनी छवि को साफ कर सके। और ऐसे में अगर वो अपनी पत्नी को ही मुख्यमंत्री बना देंगे तो उनके ऊपर बहुत से सवाल खड़े हो जाते हैं। इसलिए उन्हें एक ऐसा नेता चाहिए था जिस पर वो विश्वास कर सके और बिल्कुल सोनिया गांधी की ही तरह कुर्सी के पीछे से राजनीति कर सके। और आतिशी से बड़ा भरोसेमंद नेता उन्हें कहाँ मिल सकता था। अब aam aadmi party के सामने इस वक्त चुनौतियां भले ही बड़ी हों, लेकिन आतिशी का नेतृत्व पार्टी और सरकार दोनों को स्थिरता दे सकता है। arvind kejriwal ने जिस तरह से आतिशी को आगे बढ़ाया, उससे साफ है कि पार्टी को आतिशी से बहुत उम्मीदें हैं। लेकिन अब ये भी देखना होगा दोस्तों कि वह किस तरह से अपने कार्यकाल में दिल्ली के महत्वपूर्ण मुद्दों को हल करती हैं। क्या वह arvind kejriwal की तरह एक सफल मुख्यमंत्री साबित हो पाएंगी या फिर उन्हें विपक्ष और जनता की आलोचनाओं का सामना करना पड़ेगा। इससे भी बड़ा सवाल जो अभी मेरे मन में चल रहा है दोस्तों, वो ये है कि देखिए, मुख्यमंत्री पद बहुत ही पावरफुल होता है।
आतिशी बहुत ही समझदार महिला भी हैं, तो क्या आगे आने वाले समय में आतिशी kejriwal का प्यादा बनकर काम करेंगी या पूरी पार्टी का नेतृत्व करेंगी? असली नेता कौन होगा, kejriwal या आतिशी? खैर ये तो आने वाला समय ही बताएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने विचार हमें कमेंट में ज़रूर शेयर करें। Thank you.